सो गाइस मैंने आप सभी से पूछा था कि आपको अपकमिंग कौन से टॉपिक पे वीडियो चाहिए एंड इस टॉपिक पे भी बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि Pro Kabaddi Season 10 में कौन सी टीम बहुत स्ट्रांग दिख रही है। इस वीडियो में आपको टॉप फाइव स्ट्रॉन्गेस्ट टीम बताने वाला हूँ जो यहाँ पे Pro Kabaddi Season 10 में है ऑन पेपर। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। एंड जैसे कि मैंने थोड़ी देर पहले बताया, ऑन पेपर कौन सी टीम ज़्यादा स्ट्रांग दिख रही है वही मैं आपको बताने वाला हूँ। एंड ये मेरा ओपिनियन है कि ये टीम मुझे ज़्यादा स्ट्रांग दिख रही है। इस टीम से कुछ टीम के फैंस हो गए कि मेरे टीम को इंक्लूड नहीं किया, मेरी टीम तो बहुत स्ट्रांग दिख रही है, तो ऐसा नहीं है। मेरे ओपिनियन के अकॉर्डिंग ये टीम ज़्यादा मजबूत दिख रही है एंड आप भी अपना ओपिनियन कॉमेंट सेक्शन में दे सकते हो। तो टाइम वेस्ट नहीं करते, शुरुआत करते हैं सबसे पहले टीम के साथ। तो शुरुआत करते हैं defending champion Jaipur Pink Panthers के साथ। जी हाँ, जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम बहुत ही स्ट्रांग दिख रही है। रीजन क्या है? Because Jaipur pink panthers की टीम ने कुछ चेंज किया ही नहीं है। सबसे पहली बात, जो कोर प्लेयर्स थे उनको तो रिटेन कर लिया, चाहे वो रेडर्स की बात की जाए चाहे वो डिफेंस की बात की जाए। हमें रेडिंग में की प्लेयर्स देखने को मिल जाएंगे अर्जुन देसवाल, वी अजीत कुमार एंड कुछ नए एडिशन हुए एनवाईपी में, जो यहाँ पे अभिजीत मलिक एंड अभिमन्यु है। डिफेंस की बात की जाए तो डिफेंस में कवर डिफेंडर्स में राइट कवर पे हमें सुनील कुमार देखने को मिल जाएंगे। एक नया एडिशन हुआ है लविश करके, वो एक नए प्लेयर आ चुके हैं। लेफ्ट कवर पे रेजा मीर बगेरी देखने को मिल जाएंगे। कॉर्नर की बात की जाए तो सेम कॉर्नर है, राइट कॉर्नर पे सहुल कुमार एंड इनका साथ देते हुए लकी शर्मा देखने को मिल जाएंगे। लेफ्ट कॉर्नर पे पिछले सीजन के best defender Ankush Rathee and इनका साथ देते हुए हमें आशीष और सुमित देखने को मिल जाएंगे। तो ओवरऑल जो मेन प्लेयर्स है सेम है एंड इनका जो बैकअप है वो यहाँ पे कुछ नए नए नाम देखने को मिल रहे हैं। तो जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंटेंडर है अगेन Pro Kabaddi का टाइटल जीतने के लिए। तो टॉप फाइव स्ट्रॉन्गेस्ट टीम में नंबर एक पे या फिर रैंक वन नहीं है, पहली टीम मुझे लग रहा है जो स्ट्रॉन्ग है वो यहाँ पे जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम है। वहीं पे बड़े लिस्ट पे दूसरी टीम की, तो यहाँ पे दूसरी टीम मैंने रखा है फाइनलिस्ट पुनेरी पलटन को। चैंपियंस की बात कर लिया, रनर अप टीम पुनेरी पलटन के बारे में बात कर लेते हैं। पुनेरी पलटन की टीम ऑन पेपर बहुत ही स्ट्रांग हमें देखने को मिल रही है। रेडर्स में हमें की प्लेयर्स देखने को मिल रहे हैं असलम इनामदार जो ऑलराउंडर है, मोहित गोयत, पंकज मोहिते, आकाश शिंदे, ये कुछ नए यंग प्लेयर्स है जो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस पिछले दो तीन सीजन से दिखा रहे हैं। एंड पुणे का रेडिंग यूनिट बहुत ही स्ट्रांग है एंड उससे भी स्ट्रांग यहाँ पे मुझे डिफेंस दिख रहा है, जहाँ पे कवर में राइट कवर पे अभिनेश नटराजन, तुषार जो नए एनवाईपी एडिशन हुए हैं, लेफ्ट कवर पे संकेत सावंत एंड इनका साथ देते हुए वैभव देखने को मिल जाएंगे जो यहाँ पे एनवाईपी है। कॉर्नर डिफेंडर्स की बात की जाए तो यहाँ पे गौरव खत्री राइट कॉर्नर के एंड साथ ही साथ यहाँ पे दादा सो पुजारी जो राइट कॉर्नर के एनवाईपी है, इनका एडिशन हुआ है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट एक नए मेहमान पुणे के स्क्वाड में आ चुके हैं, वो है मोहम्मद रेजा सादलू।
मोहम्मद रिजा सादलू के आ जाने से पुणे की टीम बहुत ही एक्सपीरियंस, बहुत ही स्ट्रॉन्ग टीम दिख रही है रेडिंग में एंड साथ ही साथ डिफेंस में। तो लेफ्ट कॉर्नर पे Mohammad Reza Sadlu as a left corner and कभी कभी एज अ रेडर भी खेलते हुए दिख जाएंगे। एंड इनके बैकअप के तौर पे हमें लेफ्ट कॉर्नर पे बादल सिंह देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पे पुनेरी पलटन का डिफेंस एंड साथ ही साथ ऑफेंस बहुत ही स्ट्रांग है। अब यहाँ पे अगली टीम की तरफ बढ़े इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आपको pro kabaddi league and kabaddi के लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले जानने हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल पे आपको पीकेएल कबड्डी एंड और भी इंटरनेशनल कबड्डी के अपडेट सबसे पहले मैं शेयर कर रहा हूं। तो अगर आपको हर एक अपडेट में इंटरेस्टेड हो तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं टेलीग्राम चैनल का लिंक दे देने वाला हूं, नहीं तो टेलीग्राम पे जाके आप at the rate sports univ seven search करके ज्वाइन कर सकते हो। तीसरी टीम की बात की जाए तो यहाँ पे तीसरी टीम यूपी योद्धास की टीम है। यूपी योद्धास की टीम भी बहुत ही स्ट्रांग हमें देखने को मिल रहा है। वैसे तो कोर प्लेयर्स को रिटेन कर ही लिया था, कुछ नए प्लेयर्स को खरीदा ऑक्शन में, वो बहुत ही अच्छे प्लेयर्स है। रेडिंग की बात की जाए तो रेडिंग में हमें की प्लेयर्स प्रदीप नरवाल, सुरेंद्र गिल एंड साथ ही साथ इनका साथ देते हुए हमें विजय मलिक देखने को मिल जाएंगे, जिससे जो एक्सपीरियंस है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाता है एंड यहाँ पे जो रेडिंग का कोर है वो यहाँ पे और भी मजबूत हो जाता है। डिफेंस की बात की जाए तो यहाँ पे हमें कवर डिफेंडर्स में राइट कवर पे आशु सिंह देखने को मिल जाएंगे, लेफ्ट कवर पे हरेंद्र कुमार देखने को मिल जाएंगे। तो कवर डिफेंडर्स में भी हमें काफी एक्सपीरियंस देखने को मिल रहा है एंड बैकअप के तौर पे यहाँ पे एनवाईपी प्लेयर्स है। कॉर्नर की बात की जाए तो हमें राइट कॉर्नर के दो डिफेंडर्स देखने को मिल रहे हैं, एक नितेश कुमार जो एज अ मेन प्लेयर खेलेंगे एंड इनके बैकअप के तौर पे हितेश जो यहाँ पे एनवाईपी है। एंड लेफ्ट कॉर्नर पे एक सुमित रहने वाले एंड सुमित का साथ देते हुए हमें Kiran Magar as a backup left corner देखने को मिल रहे यूपी योद्धास के स्क्वाड में। ऑलराउंडर्स की बात की जाए तो यहाँ पे दो ऑलराउंडर्स है, नितिन पनवर एंड गुरदीप, जिससे यूपी योद्धास का जो टीम है वो यहाँ पे और भी स्ट्रांग बन चुका है। तो यूपी योद्धास की टीम भी बहुत ही स्ट्रांग दिख रही है ऑन पेपर। चौथी टीम की बात की जाए तो चौथी टीम यहाँ पे गुजरात जायंट्स की टीम है। गुजरात जायंट्स की टीम भी ऑन पेपर बहुत ही स्ट्रांग दिख रही है। यहाँ पे रेडर्स की बात की जाए तो यहाँ पे रेडर्स में हमें की प्लेयर्स में देखने को मिल जा रहे हैं राकेश सुंगरोया, प्रतीक दैया, मोइन नबी बख्श, रोहित गुलिया एंड अरकम शेख। तो आप देख ही सकते हो यहाँ पे काफी एक्सपीरियंस प्लेयर्स देखने को मिल रहे हैं एंड राम मेहर सिंह ने चुन चुन के प्लेयर्स को खरीदा है। डिफेंस की बात की जाए तो यहाँ पे डिफेंस में कवर डिफेंडर्स में हमें राइट कवर पे सौरभ गुलिया एंड साथ ही साथ रवि कुमार एंड दीपक भी देखने को मिल जाएंगे। लेफ्ट कवर पे अरकम शेख का एक ऑप्शन है, जिससे जो कवर डिफेंस है वो यहाँ पे और भी ज्यादा स्ट्रांग बन चुका है। कॉर्नर डिफेंडर्स की बात की जाए तो राइट कॉर्नर पे सोमवीर देखने को मिल जाएंगे, लेफ्ट कॉर्नर पे फजल अत्राचली एंड उनके साथ में नितेश देखने को मिल जाएंगे। तो डिफेंस में भी काफी ऑप्शन यहाँ पे गुजरात जायंट्स के पास है। रेडिंग का काफी ज्यादा है। टॉप थ्री की बात की जाए तो राकेश सुंगरोया हो गए, प्रतीक दैया हो गए एंड साथ ही साथ यहाँ पे रोहित गुलिया टॉप थ्री रह सकते हैं। तो ओवरऑल गुजरात जायंट्स के पास काफी एक्सपीरियंस है।
डेप्थ प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं। पांचवी टीम की बात की जाए तो यहाँ पे पांचवी टीम में थोड़ा सा कंफ्यूजन है बिकॉज़ पांचवी टीम में दो टीम्स में से एक टीम को सिलेक्ट करना होगा। वो दो टीम से तेलुगु टाइटंस एंड दबंग दिल्ली। तेलुगु टाइटंस की बात की जाए तो तेलुगु टाइटंस के पास पवन सहरावत है एंड एक रजनीश है, लेकिन उनके बैकअप के तौर पे मुझे और कुछ बड़े नाम देखने को नहीं मिल रहे। हाँ, ऐसा हो सकता है कि कुछ नए प्लेयर्स है स्क्वाड में जो अच्छा परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं, लेकिन ऑन पेपर मुझे आइडिया नहीं है कि नए खिलाड़ी कैसा है। डिफेंस में भी परवेश है एंड कोई मुझे बड़ा नाम देखने को नहीं मिल रहा है। इसी के कारण यहाँ पे मैं दबंग दिल्ली को as a fifth team pick कर रहा हूँ टॉप फाइव स्ट्रॉन्गेस्ट टीम्स के लिस्ट में। तो दबंग दिल्ली मुझे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रही है तेलुगु टाइटंस से कंपेयर किया जाए ऑन पेपर। रेडिंग की बात की जाए तो दबंग दिल्ली के स्क्वाड में की प्लेयर्स में देखने को मिल जाएंगे नवीन कुमार, मंजीत शर्मा, मीटू शर्मा एंड आशु मलिक। तो यहाँ पे रेडिंग में भी काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं दबंग दिल्ली की टीम। डिफेंस की बात की जाए तो यहाँ पे कवर डिफेंडर्स में राइट कवर पे बाला साहेब जाधव, लेफ्ट कवर पे हिम्मत अंतिल जो एनवाईपी है एंड साथ ही साथ एक विक्रांत देखने को मिल जाएंगे। कॉर्नर की बात की जाए तो एक नितिन चांदेल है जो राइट कॉर्नर के डिफेंडर है, एक योगेश दहिया है वो भी राइट कॉर्नर के डिफेंडर है, इनको दबंग दिल्ली की टीम ने साइन किया था। एंड लेफ्ट कॉर्नर पे एक नया डिफेंडर देखने को मिल रहा है जो यहाँ पे विशाल भारद्वाज है। वैसे तो अनसोल्ड हो गए थे लेकिन सेकंड राउंड में दबंग दिल्ली की टीम ने इनको खरीद लिया, तो एक अच्छे ऑप्शन है। एंड इनके बैकअप के तौर पे आशीष देखने को मिल जाएंगे जो यहाँ पे एनवाईपी है। तो देखा जाए तो दबंग दिल्ली का रेडिंग यूनिट मुझे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, डिफेंस का आइडिया नहीं है कि कैसा परफॉर्मेंस दिखाते हैं बिकॉज कुछ यंग यंग प्लेयर्स है एंड जो एक्सपीरियंस प्लेयर्स है उनका हाल ही में जो परफॉर्मेंस है वो अच्छा नहीं है। तो टॉप फाइव स्ट्रॉन्गेस्ट टीम में नंबर पाँच पे दबंग दिल्ली की टीम है। एंड ये है मेरी टॉप फाइव स्ट्रॉन्गेस्ट टीम। आपका क्या ओपिनियन है इस टॉप फाइव टीम्स के ऊपर? आपका क्या ओपिनियन है मेरे इस टॉप फाइव टीम्स के ऊपर? मुझे पता है कि सबका ओपिनियन अलग अलग होता है। जरूर यहाँ पे नंबर पाँच पे मैंने दबंग दिल्ली को रखा है। कुछ टीम के पास पटना पायरेट्स को पिक करेंगे, कोई टीम यहाँ पे तमिल थलाइवास को पिक करेंगे, कोई टीम यहाँ पे यू मुंबा को भी पिक कर सकते हैं। लेकिन as of now on paper analysis करने के बाद यहाँ पे मैंने इन फाइव टीम्स को पिक किया है। जब यहाँ पे सभी टीम्स को रैंकिंग के ऊपर वीडियो में डालने वाला हूँ, जब डालूंगा एंड साथ ही साथ यहाँ पे सभी टीम्स को एनालाइज करेंगे, देन यहाँ पे और ज़्यादा क्लियर होगा कि कौन सी टीम ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रही है। बिकॉज अभी के रिसेंट प्रो कबड्डी के सीजन्स में मेन प्लेयर्स से ज़्यादा यंग प्लेयर्स धमाल मचा रहे हैं एंड जिस टीम के यंगस्टर्स अच्छा परफॉर्म करते हैं वो टीम अच्छा परफॉर्मेंस ओवरऑल सीजन करती है। तो ओवरऑल यही था, ऑक्शन को सिर्फ एक ही दिन हुआ खत्म हुआ है एंड ये थोड़ा ज़्यादा जल्दी हो जाएगा बताना कि कौन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। आप अभी कमेंट सेक्शन में बता सकते हो कि आपके अकॉर्डिंग सभी बारह टीमों में से टॉप फाइव टीम स्ट्रॉन्गेस्ट कौन सी दिख रही है, कमेंट करके जरूर बताएगा। एंड बाकी और भी टॉपिक पे वीडियो आ चुका है, अनसोल्ड प्लेयर्स के ऊपर वीडियो डाला है, क्यों अनसोल्ड हुए हैं वो आपने वीडियो नहीं देखा है तो आप वो वाला वीडियो भी चैनल पे चेकआउट कर सकते हो। तब तक मैं मिलता हूँ ऐसे और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.